तलाक चाहिए तो मेरी एक शर्त है एक दर्द भरी कहानी जब मैं रात को घर पहुचा तो मेरी पतनी ने खाना लगाया मैंने उसका हाथ अपने हाथों में ले लिया और कहा मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात कहनी है वो सांत बैठ कर खाना खा रही थी उसकी आखों में मैंने बड़ी शांती से कहा मुझे तलाक चाहिए लगा जैसे उसे मेरे शब्दों से कुछ फर्क नहीं पड़ा बलकि उसने मुझसे पूछा क्यों तलाक चाहिए मैंने उसके सवाल को अंसुना किया तो उसे गुस्सा आ गया उसने चम्मच उठा कर फैक दिया और जोर से चिलाई तुम इंसान नहीं हो उस रात हमने एक दूसरे से बात नहीं की वो रो रही थी मुझे पता था कि वो जानना चाहती थी कि आखिर क्या हुआ जो हमारा रिष्टा तूटने की कगार पर आ गया पर मेरे लिए उसके सवालों का जवाब दे पाना नामुम्किन था मैं अब किसी और से पिरिया नाम था उसका प्यार करने लगा हूँ अब मुझे उससे प्यार नहीं रहा मैंने उसे उसके बरसों के प्यार की सजा दी थी भरे मन से मैंने तलाक के पेपर तयार किये उसमें लिखा था कि वह पूरा घर, कार और कंपनी के 30% शेर ले सकती है इस त पेपर्स को देखा और उनके टुकडे टुकडे कर दिये, वो औरत जिसने मेरे साथ जीवन के 10 साल बिताए थे, वो आज मेरे लिए अंजान हो चुकी थे, मुझे इन 10 सालों का जो उसने मेरे लिए बरबाद किये, मगर मैं क्या करूँ, जो हो चुका उसे मैं बदल नहीं स करता था, क्योंकि मैं किसी और से अपनी पत्नी से भी जादा प्यार करने लगा था, आखिरकार उसके सबर का बांध तूट गया, और वो फूट फूट कर मेरे सामने रोने लगी, मेरे लिए उसका रोना एक तरह से उसकी विदाई या उसकी रिहाई की तरह था, तलाक की य बैठ कर कुछ लिख रही थी, मैंने शाम का खाना नहीं खाया था, लेकिन फिर भी मैं सीधे उपर जाकर अपने कमरे में सो गया, क्योंकि पूरा दिन पिरिया के साथ रहने और कई जगह गूमने के बाद मैं ठक गया था, वो शायद रात को उसी टेबल पर लिखते लिखत सो गई थी, सुबह उसने तलाक की शर्तें बताई, वो मुझसे कुछ भी लेना नहीं चाहती थी, उसे सिर्फ तलाक से पहले एक महिने का समय चाहिए था, उसने आग्रह किया कि इस एक महिने में हम दोनों वही पुराना वाला जीवन जीएंगे जितना संभव हो सके, क्यों मुझे भी यह ठीक लगा, मगर वो कुछ और भी चाहती थी, जैसे शादी के दिन मैं उसे उठाकर अपने स्यनकक्ष तक ले गया था, उसी तरह हर रोज एक महिने तक मैं उसे स्यनकक्ष से उठाकर मुख्य द्वार तक भी लाओं, मुझे लगा यह पागलपन है, मगर इन आखरी दिनों को थोड़ा अच्छा बनाने के लिए मैंने उसकी यह शर्त स्विकार कर ली, मैंने प्रिया को अपने पतनी की सभी शर्तों के बारे में बताया, वो हसने लगी, उसे लगा, मेरी पतनी कितने भी तरीके अपना ले, तलाख होना तो तैह है, मेरी पतनी और मैं किसी से भी इस दौरान नहीं मिले थे, लेकिन उस दिन, जब मैंने उसे पहली बार उठा कर गेट तक लेकर गया, तब हम दोनों काफी अजीब महसूस कर रहे थे, पीछे से हमारा बेटा भी खिल खिला कर खुश हो रहा था, अगले दिन यह काम थोड़ा सामान्या और आसा मिल रही हो, फिर कई दिनों तक मैंने उसके होने का महसूस नहीं किया था, पहले जितनी उसमें वो कसाव नहीं था, और चहरे पर कुछ हलकी जुर्या नजर आ रही थी, और बाल भी सफेद होने लगे थे, ये वही औरत थी, जिसने अपने जीवन के दस साल मुझे समर्पि किये थे, चौथे दिन जब मैंने उसे उठाया, तो वो पुरानी रोमांच लोटने लगी, पांचवे और छटे दिन वो पुराना प्यार फिर जागने लगा, मैंने प्रिया को इसके बारे में कुछ नहीं बताया था, अब उसे उठाना और आसान हो गया था, शायद वह हर कपड़े बड़े पढ़ने लगे हैं, तब मुझे पता चला कि वह काफी दूबली हो गई है, और इसलिए मैं उसे आसानी से उठा पा रहा था, मेरे दिल को एक जटका सा लगा, उसने अपने दिल में काफी दर्द चुपा रखा था, पता नहीं कैसे मैं आगे बढ़ा और उसके सिर को छूकर देखा, अचानक हमारा बेटा आया और बोला कि पापा ये तो मम्मा को उठा कर बाहर ले जाने का समय हो गया है, उसके लिए अपने पापा दुआरा मम्मा को इस तरह उठा कर ले जाते हुए देखना जीवन का अभिन हिस्सा बन गया था, मेरी बीवी उसके हमारे बच्चे को बुलाया और जोर से उसे गले लगा लिया, मैंने अपना चहरा दूसरी तरफ कर लिया, मुझे लगा कि कहीं मैं अपना निर्णे ने बदलनू, मैंने अपनी पतनी को रोज की तरह उठाया और बैडरूम से सिटिंग रूम होते हुए हौल तक लाय उसने प्यार से अपने दोनों हाथ मेरी गर्दन के आसपास रख दिये, मैंने उसे जोर से पकड़ रखा था, बिल्कुल अपने सोहगरा की तरह, मगर उसका इतना कम वजन मुझे परेशान कर रहा था, महीने के आखरी दिन जब मैंने उसा उठाया, तो मेरे लिए एक कदम भी चलपाना मुश्किल हो रहा था, हमारा बेटा इसकूल जा चुका था, मैं अपनी कार से ऑफिस गया और कार से कूद कर बाहर आ गया, बिना कार को लॉक किये, मुझे डर था कि अब एक पल की भी देरी मेरा इरादा बदल देगी, मैं ओपर गया, प्रिया ने दरवाजा और कहा, सौरी प्रिया, अम मुझे अपनी पतनी से तलाक नहीं चाहिए, हमारी शादी शुदा जिन्दगी, शायद हम दोनों के ध्यान ना देने की वज़ह से बोरिंग हो गई थी, लेकिन इसका मतलब यह कताई नहीं है कि हम एक दूसरे से प्यार नहीं करते, अम मुझे अहसास हुआ है कि जिस दिन से मैं उसे शादी करके अपनी घर लाया था, उस दिन से जीवन के आखरी दिन तक मुझे उसका साथ निभाना है, प्रिया के होश उड़ गए, उसने मुझे एक जोरदार चाटा जड़ दिया, मेरे मोपर, वहरोने लगी और दर्वाजा अंदर से बंद कर लिया, मैं सीडियों से नीचे उतरा और आकर अपनी कार में बैठ गया, आगे एक फूल वाले की दुकान पर रुका और अपनी प्यारी पतनी के लिए एक सुन्दर सा गुलदस्ता लिया, दुकान दार ने पूछा कि इस पर क्या लिखना है, मैंने मुस्कुरात पर एक मुस्कान थी, मैं उपर अपने कमरे की तरफ भाग कर गया, लेकिन तब तक वह मुझे छोड़ कर इस दुनिया से जा चुकी थी, हमेशा के लिए, वो कई महिनों से कैंसर से लड़ रही थी, लेकिन मैं प्रिया के साथ इतना खोया हुआ था कि कभी धान ही नहीं रह उसे पता था, वह जल्दी ही मुझे छोड़ कर जाने वाली है, इसलिए वह मुझे और मेरे बेटे के रिष्टे को तूटने से बचाना चाहती थी, मैं नीच उससे तलाक लेना चाहता था, लेकिन फिर भी उसने मुझे अपने बच्चों की नजरों में एक प्यारा पती औ करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें